दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत के मित्र इसराइल को लेकर और इस समय इसराइल को मुस्लिम देशों के खलीफा समझने वाले अर्दोगन की तरफ से सीधी धमकी दी गई है, जिसमें टर्की का कहना है इसराइल से कि हम इसराइल के अंदर घुस सकते हैं और घुसकर इसराइल को मजा चखा सकते हैं। दरअसल आप सभी को पता है कि अभी इसराइल और हमास के बीच में भयंकर जंग जारी है, जिससे मुस्लिम देश ऑलरेडी इसराइल के ऊपर भड़के हुए हैं, परंतु इसी बीच टर्की के जो राष्ट्रपति हैं रजब तैयब अर्दोगन, उन्होंने एक बार फिर से खुद को मुस्लिम देशों के खलीफा बनाने का प्रयास किया है। और टर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन का एक भाषण के दौरान कहना था कि जिस प्रकार से हम लीबिया के अंदर घुसकर कार्रवाई कर सकते हैं, कारबाग के अंदर हम घुस सकते हैं, तो ठीक उसी प्रकार से हम इसराइल के अंदर भी घुस सकते हैं और इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं, ताकि इसराइल फिलिस्तीन के ऊपर जो कार्रवाई कर रहा है उसको आगे से ना करे। और इसके लिए हमें लगातार मजबूत रहना होगा और मजबूत बनना भी पड़ेगा, जिससे हम इसराइल के खिलाफ इस प्रकार के ऑपरेशन को कर सकें और इसराइल को मुंह तोड़ जवाब दें, ताकि इसराइल फिलिस्तीन के ऊपर कार्रवाई करना बंद कर दे। और स्क्रीन के ऊपर आप सभी इसका आर्टिकल भी देख सकते हो, जिसमें यह सारी जानकारी दी गई है। परंतु टर्की के इस धमकी के बाद इसराइल भी एक्शन में आया है और इसराइल ने टर्की से साफ यह शब्दों में कह दिया है कि यदि टर्की ने इसराइल के ऊपर किसी भी प्रकार का एक्शन लेने का प्रयास किया तो टर्की के राष्ट्रपति का वही हाल होगा जो कि इराक के पूर्व राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन का हुआ था। यानी जिस प्रकार से इराक को तबाह किया गया था, टर्की को इसराइल ठीक उसी प्रकार से तबाह कर देगा। और इसराइल का कहना है कि भले ही हम अकेले हैं, परंतु हम टर्की के इस धमकी से डरने वाले नहीं हैं। यदि टर्की ने हमारे खिलाफ कोई भी कदम उठाया तो टर्की को इसका मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। और स्क्रीन के ऊपर आप सभी इसराइल के विदेश मंत्रालय का वो ट्वीट भी देख सकते हो, जिसमें इसराइल ने टर्की को सीधी चेतावनी दी है।